हीलिंग फॉर कर्सेस आँखें बंद करेंगे। गहरी सांस। Breathe in breathe out breathe in breathe out अब डिवाइन की लाइट हमारे सर, आँखों, गले, छाती, पेट, पैरों से होती हुई धरती पे जा रही है और वहाँ से रिफ्लेक्ट होकर के ये लाइट पैरों से होती हुई वापस हमारे हार्ट सेंटर पे आ रही है। अब यहाँ से इसने पूरे रूम को कवर कर लिया है, पूरे ब्रह्मांड को कवर कर लिया है। अब हम यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस से जुड़ चुके हैं। अब मैं इनवाइट करूँगी डिवाइन मेरे ईश देव, मेरे गुरु, जितने भी एंसेस्टर एंजल्स हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं इस जर्नी में हमको, गाइड्स, प्लीज़ आइए, हमारी हेल्प कीजिए हीलिंग में। ये हीलिंग हमारे ट्विन फ्लेम के लिए भी हो रही है। ये इंटेंशन सेट करना है और अब इस हीलिंग का चार्ज हम डिवाइन को दे देंगे। सबसे पहले हमें उन मोमेंट्स पे जाना है जहाँ पे किसी ने हमको curse किया, हमारे बारे में बुरा सोचा, बुरा बोला। इसमें बुरे इंटेंशन और थॉट फॉर्म्स भी आते हैं, वो भी curse में ही आते हैं, क्योंकि एनर्जी इज़ एवरीथिंग. ज़रूरी नहीं है कि शब्द ही बोले हों, अगर सोचा भी, जिसे हम बद्दुआ बोल सकते हैं, बद्दुआ देना, उसमें पेरेंट्स हो सकते हैं, फ्रेंड्स हो सकते हैं, ऑफिस के लोग हो सकते हैं साथ में काम करने वाले, इवन राह चलते ड्राइव करते हुए कोई पर्सन हमको चलते फिरते ही curse कर देता है। कई बार टीचर्स से झगड़ा हो जाता है, आर्ग्यूमेंट हो जाता है। हमें ऐसे सारे मोमेंट्स को याद करना है, ऐसे सारे लोगों को अपने सामने इकट्ठा करना है जिन्होंने हमें कभी curse किया। अब मैं डिवाइन से रिक्वेस्ट करूँगी कि अपनी हीलिंग लाइट से प्लीज़ वो सारी negative energy please clear and transmute कर दें।
अगर इस कर्सेस के पीछे कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन है, कुछ वाउस है, कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, कुछ भी ऐसे लूप्स हैं जिस कारण ये कर्सेस रिपीट हो रहे हैं, हमको रिपीटेटिव थॉट फॉर्म्स आ रहे हैं, हम किसी को फॉरगिव नहीं कर पा रहे हैं, प्लीज़ डिवाइन इन सबको वाइट लाइट से बर्न कर दीजिए, क्लियर एंड ट्रांसम्यूट कर दीजिए इन सारे कॉन्ट्रैक्ट्स को, जिससे कि हम फ्री हो पाएँ। सोल कभी भी किसी को curse नहीं करती है, ये ईगो होता है जो ईगो को curse करता है। तो अगर हम सोल फॉर्म में इन लोगों से माफ़ी मांगेंगे, सोल फॉर्म में ये समझेंगे कि वो ईगो के प्लेस से रिएक्ट कर रहे थे और ये कुछ हमारे ही पास्ट लाइफ कर्मा थे जो हमें एक्सपीरियंस हो रहे थे, तो हम इन कर्सेज एंड लूप्स को ख़त्म कर सकते हैं। अब हम इन सब लोगों को बोलेंगे कि वो प्लीज़ अपनी कॉर्ड ले लें, क्योंकि इन सबसे हमारी कॉर्ड अटैच्ड है, नेगेटिव कॉर्ड अटैच्ड है। अगेन मैं डिवाइन को बोलूँगी अगर कोई भी टॉक्सिसिटी है तो प्लीज़ उसे क्लियर एंड ट्रांसम्यूट कर दे, because है हेवीनेस है। कर्सेस क्या होता है कि अगर बहुत साल पुराने, बहुत पुराने जन्मों के भी हों, लेकिन वो एनर्जी एग्जिस्ट करती है। अब हम क्या करेंगे कि इन लोगों के पास हमारी सोल के फ्रेगमेंट्स हैं, हम उन सोल के सारे फ्रेगमेंट्स को वापस अंदर ले लेंगे, अपनी डिविनिटी को, अपनी पावर को। We are calling back so that हम कॉन्शियसली डिसीजन ले पाएँ, हम मजबूत हो पाएँ, हम कमज़ोर ना हो, हम लूप्स में ना चलें। ये जो भी हीलिंग हो रही है all time, space, dimensions and realities में हो रही है। अब हम इन सब, अब हम इन सोल्स को, सिचुएशंस को, मोमेंट्स को thank you बोल रहे हैं। अब हम दूसरे चरण पे चलेंगे जहाँ पे हमने अपने आप को बहुत कर्सेस दिए, बहुत ज़्यादा गलत तरीके से खुद से बात करी, खुद को ये बोला कि तू तो कभी कामयाब हो ही नहीं पाएगा, तू तो कभी ये कर ही नहीं पाएगा, तू तो हमेशा अकेला ही रह जाएगा। हमें पता है कि ये सोल फॉर्म नहीं थी, ये कोई curse ही था या कोई नेगेटिव एनर्जी थी जो कि हमें यूज़ कर रही थी, और हमें पता है कि हमें उसे पावर नहीं देनी है। हमारी कंसेंट, हमारी फ्री will के बिना वो एनर्जी कुछ नहीं है। तो हम ऐसी कोई भी एनर्जी से कॉर्ड कॉर्ड डिटैच कर रहे हैं, कॉर्ड कट कर रहे हैं। मैं डिवाइन को रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ ये जो भी curse वाली एनर्जी है, सेल्फ curse जिसमें हमने किया है, उसको वो क्लियर एंड ट्रांसम्यूट कर दें।
हमें फ्री कर दें। हमने लेसन लर्न किया कि जब हम खुद को ही कोसते हैं, खुद को ही curse करते हैं तो कैसा लगता है, जिससे कि हम समझ पाए कि दूसरे लोग भी इस चीज़ से गुजरते हैं, हम समझ पाए कि ये भी एक तरीके का एक्सपीरियंस होता है। अब हम तीसरे स्टेप में चलते हैं, जहाँ पे हमने किसी को curse किया, हमें बहुत गुस्सा आ गया, हम बहुत दुखी थे। ऐसा हो सकता है कि वहाँ पे किसी ने हमारे साथ कुछ गलत किया हो, लेकिन हमने जो बोला, अब हम उसके लिए माफ़ी मांग रहे हैं। उन सारे लोगों को अपने सामने बुलाएंगे। मैं डिवाइन को रिक्वेस्ट करूँगी कि जो भी एनर्जी आ रही है उसको क्लियर एंड ट्रांसम्यूट कर दें, जो भी एनर्जी है, नेगेटिव एनर्जी। हम ये समझ चुके हैं कि उस समय हम ईगो सेल्फ से बात कर रहे थे, हम सोल फॉर्म में नहीं थे, हमने ये जानबूझ के नहीं किया और हमने हमें ये लेसन लर्न करना था कि जब हम किसी को curse करते हैं तो कैसी फीलिंग होती है बाद में। बाद में गिल्ट फील होता है, हमें आउट ऑफ कंट्रोल फील होता है, हमें डेफिनेटली बुरा लगता है। इन लोगों के पास भी हमारी सोल के फ्रेगमेंट्स हैं। इससे पहले अगर कोई भी ऐसे लूप्स हैं, कमिटमेंट्स हैं, कुछ भी पास्ट लाइफ ऐसा कर्मा है जो क्लियर करना है, प्लीज़ डिवाइन अपनी लाइट से उसे क्लियर एंड ट्रांसम्यूट कर दीजिए। एंटिटीज़ हैं, कुछ अटैचमेंट्स हैं, I can feel it. अब हम क्या करेंगे, ये सारे सोल फ्रेगमेंट्स को कॉल करेंगे अपने अंदर, अपने अंदर ले लेंगे। अगेन ये healing all time, space, dimensions and realities में हो रही है। ये जो भी एनर्जी है, अगेन मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर कुछ भी लेफ्ट ओवर रह गया है, कुछ भी चीज़ बच गई है, तो उसको डिवाइन लाइट से हम क्लियर एंड ट्रांसम्यूट कर रहे हैं पूरे उसके ऊपर, पूरी हीलिंग के ऊपर। अब मैं आकाशिक रिकॉर्ड के कीपर जो हैं उनको रिक्वेस्ट करूँगी कि वो हमारी टाइमलाइंस को अपडेट कर दें, जो भी हमने आज हील किया है, for highest good of all. अब बस thank you बोलना है डिवाइन को, एंजल्स को, गाइड्स को, गुरु को। Thank you, thank you, thank you so much. अब हम धीरे धीरे इस ट्रांस से बाहर आएंगे, हाथों पैरों को हिलाएंगे, आंखें खोलेंगे। तीन, दो, एक।